हेलो, नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब। आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप सभी के लिए एक यूनिक और डिलीशियस रेसिपी लेकर आई हूँ एंड आई होप आप सभी को ये बहुत पसंद आएगी। आज हम बनाने जा रहे हैं Amritsari Paneer Bhurji. खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होती है। तो आइए पनीर भुर्जी बनाना शुरू करते हैं। Amritsari Paneer Bhurji बनाने के लिए सबसे पहले हम एक सीक्रेट मसाला रेडी करेंगे। उसके लिए मैंने गैस पर एक पैन रख दिया है। दो चम्मच देसी घी ऐड करना है और उसे अच्छे से मेल्ट कर लेना है। फिर हम इसमें दो चम्मच बेसन डालेंगे और बेसन को हमें देसी घी के अंदर अच्छी तरह से फ्राई करना है। अगर आप देसी घी यूज़ नहीं करना चाहते तो आप रिफाइंड ऑयल का यूज़ कर सकते हैं और हमें इसे मीडियम फ्लेम पर चलाना है और हमें बेसन का कच्चापन दूर करना है। हमें इसे तीन मिनट तक ऐसे ही चलाते रहेंगे। अब हम एक कटोरी में आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च और आधा चम्मच आमचूर पाउडर। अब हम इन सभी मसालों को बेसन में डाल देंगे और अच्छी तरह से मिला लेंगे और हमें इसे एक मिनट तक भूनना है। एक मिनट भूनने के बाद हम इसमें आधा ग्लास पानी का ऐड करेंगे और इसे चलाते जाएँगे, अच्छी तरह से इसे मिला लेंगे। और जैसे कि आप देख सकते हैं कि बेसन इकट्ठा होने लगा है, हमें इसे कुछ देर के लिए ऐसे ही हिलाना है और सीक्रेट मसाला जो है वो बनकर रेडी है। अब हम गैस पर फिर से पैन रख लेंगे और उसके अंदर हमें बटर ऐड करना है और बटर को मेल्ट कर लेंगे। और जब बटर मेल्ट हो जाए थोड़ा सा, फिर हम इसमें रिफाइंड ऑयल ऐड करेंगे। ज़्यादा रिफाइंड ऑयल ऐड नहीं करना है, थोड़ा सा ही करना है ताकि जो बटर है वो जले ना। अब हम इसमें एक चम्मच जीरा ऐड करेंगे और जीरा ऐड करने के बाद हम इसे थोड़ा सा हिला लेंगे और फिर हम इसमें दो कटे हुए प्याज ऐड करेंगे और प्याज को बटर में अच्छी तरह से कोट कर लेंगे और हमें प्याज को दो मिनट के लिए भूनना है, इन्हें गोल्डन ब्राउन कर लेना है। अब हम इसमें दो कटी हुई हरी मिर्च ऐड करेंगे और हरी मिर्च के साथ ही में हम इसके अंदर शिमला मिर्च ऐड करेंगे। यहाँ पर मैंने थोड़ी सी शिमला मिर्च ली है और उसे चॉप करके ऐड कर दिया है। फिर हम इसमें एक कटा हुआ टमाटर ऐड करेंगे और इसे भी हल्का सा भून लेंगे। अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। नमक ऐड करने के बाद हम इसमें आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करेंगे। फिर हम इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर ऐड करेंगे, क्योंकि जो हमने सीक्रेट मसाला बनाया था उसके अंदर भी हमने हल्दी पाउडर ऐड किया था, इसलिए ज़्यादा नहीं करेंगे। और अब हम इसमें एक चम्मच धनिया पाउडर ऐड करेंगे। इसे ऐड करने के बाद हम इसे भी अच्छी तरह से मिला लेंगे और फिर हम इसके अंदर सीक्रेट मसाला का एक चम्मच ऐड करेंगे। ये ऐड करने के बाद अच्छी तरह से मिला लेंगे ताकि जो हमारी पनीर की भुर्जी बनेगी उसके अंदर इसका एक बहुत ही अच्छा फ्लेवर आए। अब हम इसमें आधा चम्मच गरम मसाला ऐड करेंगे और आधा चम्मच हम इसमें किचन किंग पाउडर ऐड करेंगे। इससे पनीर भुर्जी का टेस्ट और भी इन्हेंस हो जाएगा। अब हम इसे मिला लेंगे और फिर हम इसमें आधा ग्लास पानी का ऐड करेंगे। तो ये देखिए, यहाँ पर मैं आधा ग्लास पानी ऐड कर रही हूँ और पानी ऐड करने के बाद फिर हम इसे एक, एक और बार अच्छी तरह से मिला लेंगे।
अब हम इसे एक प्लेट से ढककर रख देंगे और हमें इसे दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर ढककर रख देना है। दो मिनट के बाद अब हम प्लेट उठाकर देखते हैं और देखिए मसाले में कलर कितना अच्छा आया है और ऑयल भी अलग हो चुका है। अब हम इसमें पनीर ऐड कर देंगे। पनीर को हमें ग्राइंड नहीं करना है, जस्ट हम हाथ से इसे मैश कर लेंगे और पनीर को ऐड करने के बाद हम इसे मसाले में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब मैं भुर्जी के अंदर ड्राई रोस्टेड कसूरी मेथी ऐड करूँगी और देखिए पनीर भुर्जी बनकर बिल्कुल रेडी है। आइए अब हम इसे सर्व करते हैं। ये देखिए Amritsari Paneer Bhurji बनकर बिल्कुल रेडी है और कितनी टेस्टी एंड डिलीशियस लग रही है। इसे देख के तो मेरे मुंह में पानी आ रहा है। क्या आप सभी के मुंह में भी इसे देख के पानी आ रहा है? और पनीर भुर्जी सबकी फेवरेट होती है, इसे बच्चे भी बड़े ही शौक़ से खाते हैं। और देखिए कितनी टेस्टी पनीर भुर्जी लग रही है। मैंने इसे अनियन के साथ थोड़ा सा गार्निश कर दिया है और एक पुदीने का पत्ते से भी इसे गार्निश कर दिया है। और मोस्टली ये ब्रेड के साथ सर्व की जाती है, तो मैंने भी इसे ब्रेड के साथ ही सर्व किया है। आप इसे चपाती के साथ, नान के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। और ये देखिए ब्रेड के ऊपर भी मैंने थोड़ा सा पुदीना रख दिया गार्निशिंग के लिए। और एक बहुत ही अच्छी प्लेट बनकर रेडी है पनीर भुर्जी की। और आप सभी को भी ये एक बार ज़रूर ट्राई करनी चाहिए। गाइस I hope आप सभी को आज की रेसिपी बहुत पसंद आई होगी और मैं आपके लिए आगे भी ऐसे ही इंटरेस्टिंग व्लॉग्स एंड रेसिपीज़ लेकर आती रहूँगी और आप मेरे वीडियोस को ऐसे ही प्यार देते रहें। Thanks for watching, bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।